अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह मैं एकदम ठीक हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी एकदम ठीक होंगे। अच्छा एक बात है ना, अ, सभी को पता होगी और हम लोगों ने तो बहुत जश्न भी मनाया इस बात के ऊपर कि इनके जो सपोर्टर थे सितारा और गोचू के जो सपोर्टर था, अ, जिसको ये लोग बहुत शुक्रिया भाई भाई शुक्रिया शुक्रिया बहुत ज़्यादा चाटते थे, मस्का पालिश करते थे। अब उसको ये लोग खुद गंदा कर रहे हैं, है ना। ये लोग खुद गोचू की कम्युनिटी देखी होगी आप लोगों ने, तो उसने नाम लेके कहा है कि हम लोग इसको रोक रहे हैं तो ये रुकता नहीं है, ये अपनी मर्जी से ये सब कर रहा है, इसमें हम लोगों का कोई हाथ नहीं है। हमारे बार बार बोलने पे भी ये बंदा नहीं मान रहा है, तो ये जो भी कह रहा है ये अपनी मर्जी से कह रहा है, इसमें हमारा कोई लेना देना नहीं है। एक बात तो ये हो गई। दूसरी बात फिर सितारा ने भी इसको लिफ्ट नहीं कराई और आप लोगों को पता ही है बीच में भी इसने दो तीन बार ऐसा किया था, सितारा और साजिद को गालियाँ दिया था और वहाँ पे सितारा भाग भाग के आ गई थी। अ, साजिद की आईडी लेके सितारा आई थी नीचे कमेंट बॉक्स में, क्योंकि साजिद को लिखने नहीं आता है, तो जो नीचे टाइपिंग हो रही थी ना वो सितारा खुद कर रही थी, तो सितारा वहाँ पे भाग भाग के आ गई, उसको मनाई, फिर वापस से वो शांत हो गया। फिर से दूसरी बार ऐसा ही कुछ किया, फिर से ये लोग भाग के आए, फिर से वो शांत हो गई। अभी तीसरी बार फिर से ये बंदे ने ये किया, तो इन लोग पता नहीं डर गए या क्या इन लोगों को धमकी मिली है डॉग की तरफ से, किस तरह से वो ब्लैकमेल कर रहा है नहीं पता। तो इस बार फिर इन लोगों ने सोचा कि ये ब्लैकमेलर से हम अप-, हमारी जान छुड़ाना चाहते हैं, तो इन लोगों ने उसे पर्सनली फ़ोन करके भी कहा, फिर इन लोगों ने वीडियो में हाथ जोड़ के भी कहा कि हमारे लिए कोई भी बात ना करे, कोई वीडियो ना बनाए। जैसा कि मैंने एक वीडियो में बताया भी है ना कि सिर्फ और सिर्फ जाहिद को मना करेंगे तो वो और ज़्यादा इनको ब्लैकमेल करेगा। इससे अच्छा इन लोगों ने सोचा है कि हम लोग सभी को मना करेंगे और जब जाहिद हमेशा के लिए रफा दफा हो जाएगा, उसके बाद में जो हमारे सपोर्टर है ना उन लोगों को हम लोग फिर से यही गंदगी में उतार के हमारे लिए बोलने लगाएंगे। लेकिन जाहिद तो बाप रे बाप इतना घटिया आदमी है, वो तो सुनने से रहा इनकी, क्योंकि उसने बड़ी-बड़ी बातें की थी ना कि मुझे सितारा के नाम की ज़रूरत नहीं है, मैं मेरा चैनल वैसे भी चला सकता हूँ, मैं खुद चाहता हूँ ये गंदगी ख़त्म हो, कंट्रोवर्सी ख़त्म हो। तो अ, अब जब ये लोग कह रहे हैं मुँह से कि ये सब बंद करो, हमें तुम्हारी ज़रूरत नहीं है, हमें सपोर्ट मत करो, तो भी ये लगा हुआ है, लगा हुआ है। तो इससे ये साबित होता है कि इसे ना वाईटी की ज़रूरत है, इसे व्यूज़ की ज़रूरत है, इसे पैसों की ज़रूरत है। आप लोगों ने देखा होगा ना, ये आदमी भी इनके ही ख़ानदान की तरह है जो कोई काम धंधा नहीं करता है, सिर्फ और सिर्फ वाईटी के ऊपर डिपेंड है। जो एक नंबर के लूज़र लोग रहते हैं ना, वो सिर्फ और सिर्फ वाईटी के ऊपर डिजर्व रहते हैं। ऐसे लूज़र हैं जो घटिया काम करके पैसा कमा रहे हैं ना, एक दूसरे को ब्लैकमेल करके और एक दूसरे को न्यूट करके, मतलब एक दूसरे को क्या, ये एक डॉग तो सितारा को न्यूट कर रहा है और खुद रोटी खा रहा है हराम की और अपने बच्चों को भी खिला रहा है। तो फिर इस लोगों ने जब गोचू ने कम्युनिटी लगाई तो इसको आया गुस्सा, फिर इसने सबको गालियाँ दिया और फिर इसने सोचा कि मैं गालियाँ देता हूँ और मैं इसके अंदर फंसाता हूँ Dilbar Babar को और घोंचू को भी गालियाँ देता हूँ और सितारा को बड़ी अच्छी, सितारा को बहन बना के रखता हूँ ताकि सितारा की जो देखने वाली पब्लिक है वो उसे गालियाँ ना दे। इसके लिए उसने Dilbar को भी गाली दिया, Babar को भी दिया, गोंचू को भी दिया और सितारा को अपनी बहन बोल रहा था। तो वो देखते हुए फिर Babar को सितारा ने कहा कि तुम लाइव करो और इसके अंदर ये कुत्ते को जवाब दो और ये भी अनाउंस करो कि एक दो दिन में मैं लाइव आऊँगी और पता नहीं ये लाइव में आके क्या ऐसा करेंगी जो डॉग रुक जाएगा या तो फिर ये फिर से डॉग को अपने गले में लेके चली जाएंगी। खैर, जब इसने ये घटिया हरकत पे आया और सभी को गाली देने लगा तो फिर सितारा के जो मतलब साजिद इसको पीछे करना चाहता है खाली, बाकी जो भी सपोर्टर है ना उनको नहीं करना चाहता है। तो दूसरे सब्सक्राइब सपोर्टरों को इसने सिखा दिया कि तुम लोग जाहिद को जवाब दो और जाहिद को जब उन लोगों ने जवाब दिया तो जो बहनें बनी हुई थी ना डॉग की, उन लोगों को जाहिद ने गंदी गंदी गालियां जो दिया है, होए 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 होए। तो जो सीता डॉग को जो भाई भाई कहती थी, रो रही थी कि डॉग भाई वापस आ जाओ, सितारा के सपोर्ट में आ जाओ। अब वो ये कहते फिर रही है कि डॉग को ना आप लोग रख लो, तो हमने है ना टॉयलेट साफ करने के लिए बंदे रख चुके हैं सभी ने, हम लोग जितने भी सपोर्टर है ना सलमा सपोर्टर, हम लोगों ने टॉयलेट साफ करने के लिए बंदा रख लिया है, तो हमें ज़रूरत नहीं है। ये टट्टी को तुम अपने ही पास रखो, जो रो रो के रखना चाहती थी ना तो तुम अपने ही पास रखो, हम गंदी चीज़ें नहीं रखते। खैर दूसरी बात ये कि आप लोग ये चीज़ के ऊपर थोड़ा ध्यान दो, ये अपनी सगी बहन का नहीं हुआ। ये जो सितारा की सपोर्टर है लेडीज़, उनको बहन बहन बोलता था, मेरी ये बहन को कोई कुछ बोलेगा तो मैं ये कर दूंगा वो कर दूंगा, मेरी वो बहन को कोई कुछ बोलेगा तो मैं ये कर दूंगा वो कर दूंगा। और आप लोगों ने वॉइस सुनी होगी कि वो किस तरह से उन्हीं बहनों को गंदी गंदी गाली दे रहा था। अगर आप लोगों ने नहीं सुनी है तो मुझे कमेंट ज़रूर करना, मैं अपनी इंस्टा स्टोरी पे या तो इंस्टा पे मैं शेयर कर दूंगी वो सब वॉइस, आप लोग सुन लेना कि किस तरह से ये आदमी ने इतनी गंदी गंदी और घटिया घटिया उन लोगों को गालियाँ दिया है। कहने का मतलब ये है कि ये देखो कि जब ये इनका भाई नहीं हुआ, अपनी सगी बहन का भाई नहीं हुआ, तो ये जो सितारा को बहन बहन कह के अपनी जो रोटी सेक रहा है तो ये उसका हो जाएगा? बिल्कुल भी नहीं, बिल्कुल भी नहीं होगा। इसकी नीयत तो बल्कि सितारा के ऊपर गंदी है। जब इसको पता चला है ना कि सितारा कॉल गर्ल है, सितारा इसके उसके नीचे चली जाती है, तो ये यही नीयत लेके बैठा है कि सितारा इसके साथ में भी कोई होटल में जाए इसको भी खुश करे और इसको शॉर्ट आउट भी दे और इसको पैसे भी दे। ये सब चक्कर में सितारा को ये ब्लैकमेल कर रहे हैं। दूसरी बात, जिस तरह से ये अपनी इन बहनों के लिए चीखता था, चिल्लाता था ना कि किसी ने मेरी ये बहन को कोई कुछ बोला तो मैं ये कर दूंगा, वो कर दूंगा, उसी तरह से ये सितारा के लिए भी बहुत कुछ बोला है। और अभी बीच में जो इसने वीडियो डाली थी उसके अंदर तो ये कह रहा था कि मैं इंसाफ दिला चुका, मैं तो सोच रहा हूँ अब मैं जाऊँगा कराची और मैं जाऊँगा मेरी बहन के घर पे, एक दस्तरखान पे बैठ के हम खाना खाएंगे, मैं अम्मी को किस, मेरा मतलब है अम्मी को माथे पे चूमूंगा, अम्मी मुझे माथे पे चूमेंगी। अरे भाई तू तेरी माँ का नहीं हुआ, तू क्या सितारा की अम्मी को अम्मी अम्मी कह के चने के झाड़ पे चढ़ाने की कोशिश कर रहा है। पता है तू किसी का नहीं हो सकता है, तू कुत्ता है ना तो तू कुत्ता ही रहेगा, जो तू हर एक रिश्ते को काट सकता है। आप लोगों ने इसकी वॉइस तो सुनी होगी ना, लाइव में अपनी बीवी को कैसे थप्पड़े मार रहा था, कितनी गंदी गंदी गाली दे रहा था। ये बंदा जब खुद की ही वाइफ की इज्जत नहीं करता है तो ये दुनिया में किसकी इज्जत करता होगा। अपनी माँ को भी ये मार चुका है, अपनी बहन, एक बहन को तो इन लोगों ने खत-, इसने ख़त्म ही कर दिया है, जान से मार दिया है। और वो जो एक जलील बहन हमेशा साथ में घूमती रहती है, उसके साथ में भी इन लोगों ने बहुत कुछ की है, लाइवों में बैठ के उसको गालियाँ दिया है। तो ये जो सपना देख के लोगों को बेवकूफ़ बना रहा था, ये सोच रहा था मैं ये सब बोलूँगा कि हम लोग दस्तर पे बैठ के खाना खाएंगे, मैं अम्मी का माथा चूमूंगा, तो पब्लिक सितारा के ऊपर प्रेशर डालेंगी कि हाँ डॉग को अपने घर पे बुलाओ, बैठ के खिलाओ। और बोल क्या रहा है, मेरी बहन के हाथ का खाऊंगा, मेरे बहन के हाथ की चाय पीऊंगा। अरे रहने दे लानती, तू जो खाली मुंह से जिसको बहन बोलता है और सोने की ख्वाहिश रखता है ना उसके साथ में, वो तेरी बहन है ना कुछ नहीं बनाती सिवाय चू के, वो वही बनाती है और तुझे भी बनाई है। तूने अपने चैनल के लिए उनको यूज़ किया और उसने गालियों के लिए तुझे यूज़ की, ये है तेरी औकात, ठीक है। अच्छा ये बात मैंने इसके लिए बताई कि ये जो सपने देख रहा था दस्तरखान पे बैठ के खाना खाने के, अम्मी को किस करने के जो सपने देख रहा था, तो ये, ये जताना चाहता था कि मैं उसको दिल से बहन मानता हूँ। तो जब ये दूसरी जो सपोर्टर है इनको भी तो बहन बोलता था ना, तो इनके लिए भी ये बड़ा भोगता था। और अब उनके लिए जो जो इसने पीठ पीछे करा है तो वो वैसे आ गई है। तो आप लोगों को मैं ये जत-, बताना चाहती हूँ कि सोचो ये सितारा के लिए क्या नहीं बोला होगा, सितारा के लिए इसने क्या क्या खड्डे नहीं खोदे होंगे, समझ गए आप लोग। ये सिर्फ और सिर्फ हम लोगों ने इसको नाम दिया था डॉग का, तो ये डॉग रियल में डॉग निकला, वो भी बेफिरावन डॉग, काटने वाला डॉग। इसको इतना बोल रहे हैं तो भी ये मान नहीं रहा, ये सिर्फ और सिर्फ भौंके जा रहा है। और अब जब इसको क्लियरली कह दिया गया है कि तुम्हें ना हमें ब्लैकमेल कर रहे हो, तुम्हें हमारी सपोर्ट करने की कोई ज़रूरत नहीं है, अपना काम करो, रफ़ा हो जाओ, दफ़ा हो जाओ, तो इसको गुस्सा आया है तो अब जाके ये खुल के बाहर आके इनको गालियाँ दे रहा है।
लख लानत है सितारा तुम्हारे ऊपर भी और तुम्हारे सपोर्टरों पे भी और डॉग के ऊपर भी। ऐसे कुत्ते पाली थी जो मैंने पहले ही कहा था कि इन लोग ना सितारा के और ना सितारा इनकी है, ये सब जने एक दूसरे को यूज़ कर रहे हैं और एक दिन इन लोग ही आपस में अपने अपने सपोर्टरों के कपड़े फाड़ेंगे और वो दिन आ गया है। देख लो आप लोग, इन लोग एक दूसरे के ही कपड़े फाड़ने में लगे हुए हैं।
मेरे खिलाफ जो ना भाई मतलब हम सब के खिलाफ इन्होंने जो ना जाके जो ना क्या बोलते हैं लाइव शुरू कर दी कि भाई ये हुआ वो हुआ। तो हुआ क्या था मैं आपको कहानी समझाता हूँ। हुआ ये था कि शायद आज के दिन में साजिद भाई ने कोई कम्युनिटी लगाई है कि भाई ज़ाहिद साहब को हम रोक रहे हैं कि आप जो है ना हमारे खिलाफ या तो मतलब कोई भी वीडियो नहीं बनाओ, ये नहीं करो, आप फिर से वही बातें फिर से लेके आ रहे हो जो मतलब बातें शुरू हुई थी। तो इस बात का उनको लग गया गुस्सा कि मेरा नाम लेकर इन्होंने क्यों बोला कि भाई क्या बोलते हैं, क्या बोलते हैं यार कि भाई लाइव मेरा नाम क्यों लिया है कि भाई मैं क्यों ना करूँ। तो ठीक है भाई आप करें, लेकिन आप जो ना अभी एक एक सपोर्टर के नाम पे अभी जो ना मेरे ख्याल से बोल मैं अभी बोलूँगा कि आप धब्बा बन चुके हैं, जो कि जब आपको किसी ने रोका है तो फिर आप उसी के खिलाफ ही हो गए हो। खिलाफ नहीं, वैसे आप जो ना इससे पहले जो ना बिल्कुल चेंज हो गए थे। फिर जब आपने देखा कि भाई आपके सब्सक्राइबर सब कुछ गिर गए थे तो फिर आपने एकदम से पलटी मारी, अपनी टीम को लेकर आए कि भाई मैं तो इनके साथ ही था, मैं जानबूझ के गया था, ये था वो था। हालांकि अगर ये इनके साथ होते तो सबसे पहले साजिद हो गए जिनके साथ ये हमेशा कॉन्टैक्ट में होते हैं, ठीक है, सितारा हो गई तो इनके भी कॉन्टैक्ट में होते हैं ये लोग, तो या तो फिर पहले इनको बताते, इनमें से इसने किसी को भी नहीं बताया था, किसी को बताया भी नहीं था, अपने चेंज हो गए थे। और जब उन्होंने देखा ना कि इनके सब्सक्राइबर गिर गए सब कुछ, तो व्यूज भी जाए सब कुछ जाए, तो फिर इन्होंने सोचा कि भाई क्या बोलते हैं, नहीं मैं तो ड्रामा कर रहा था, मैं तो जानबूझ के ऐसा कर रहा था, मैं तो ये कर रहा था, मैं तो वो कर रहा था, तो ये करके ये वापसी आने की कोशिश कर रहे थे।
तो सुना आप लोगों ने किस तरह से इसको जलील कर रहे हैं और वो डिजर्व भी करता है और ये लोग भी डिजर्व करते हैं गालियाँ खाना। खैर एक बात यहाँ पे और एक्सपोज हो गई कि इसने कहा Babar ने कि अगर ये आ, मतलब आ, गेम के तहत अगर वहाँ पे गया था तो साजिद को और सितारा को बता के जाता, लेकिन ये बता के नहीं गया था, मतलब ये सच में पलट गया था। जब इसके व्यूज़ वगैरह गिरे तो ये वापस आ गया है। तो जो साजिद बीच में कह रहा था हम लोग ना किसी को कहते हैं वीडियो बनाने के लिए, ना हम लोग किसी को कहते हैं गाली देने के लिए, ना पहले कहा था ना आप कहते हैं हम लोग, और सब अपनी अपनी मर्जी से गाली दे रहे हैं। तो फिर Dilbar ऐसा Babar ऐसे क्यों कह रहा है कि अगर इसको गेम के तहत जाना होता तो ये बता के जाता। मतलब इतने टाइम से इन लोगों ने जितनी भी गंद मचाए है वाईटी पे, सितारा और साजिद को बता के उनसे पूछ के ही मचाए है ना। मतलब सितारा साजिद इनको स्क्रिप्ट देते थे तभी लोग ये सब गंदगी मचाते थे ना। तो यहाँ पे गोचू की वो बात भी एक्सपोज हो गई है कि हम लोग ने कभी किसी को नहीं कहा कि हमारे लिए वीडियो बनाओ, गाली दो, लाइवें करो, वहाँ पे गंदगी मचाओ। तो गोचू हमें पता है तुम लोग के स्क्रिप्ट देने के वजह से ही लोग वो चीज़ों पे बात करते थे, वरना तो एक लाइफ थी मरियल फसाद है ना, जो बंदर की पिछवाड़े वाली मुँह की, उसने एक लाइव की थी, वहाँ पे सितारा का देवर आया था, जेठ आया था, खालिद भाई तो जब आने वाला था तो उसने डायरेक्ट क्या टाइटल थंबनेल लगाई थी, अब्बू को इंसाफ दो। और फिर वो क्या कह रही थी कि मुझे तो कुछ पता ही नहीं है, मैंने तो ऐसे ही लगा दी। सोचो, सितारा ने अगर नहीं दी थी वो टाइटल थंबनेल, उसको पूरी स्टोरी नहीं सुनाई थी तो उसने वहीं लगा दी थी वो टाइटल थंबनेल। ना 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 ना, ये सब है ना, ये लोग खुद करवाते हैं तो इनके सबसे सपोर्टर है ना, ये सब करते हैं। अब इन लोग पलट रहे हैं, हाँ घोंचू पलट रहा है कि मैंने कभी किसी को गाली देने नहीं कहा, मैंने लाइव रखने नहीं कहा, ये वो, तो ये सब बातें झूठ है। और दूसरी बात, मुझे कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कि अभी भी ये जो ड्रामा हो रहा है ना, हाँ, साजिद इसको मना कर रहा है और ये साजिद को गालियाँ दे रहा है तो सितारा को नहीं दे रहा है, सिर्फ और सिर्फ साजिद को दे रहा है, Dilbar को दे रहा है, Babar को दे रहा है। और साजिद वहाँ से इसको बुरा भला कह रहा है, Babar वहाँ से उसको बुरा भला कह रहा है, चाचा कह रहा है। तो मुझे कहीं ना कहीं ना ये भी एक ड्रामा लग रहा है कि लोग ड्रामा करके व्यूज़ के चक्कर में और एक दूसरे को गंदा भी कर रहे हैं। और दूसरी बात के आ, ये मतलब जताना चाहते हैं कि हाँ ये सितारा का सपोर्टर नहीं है, ताकि जो सितारा को पसंद नहीं करते, इन लोगों की गंदगी को पसंद नहीं करते, वो सब लोग जाके डॉग को प्रूफ दे, डॉग के साथ मिल जाए, जैसे कि सलमा के सपोर्टर हैं वो डॉग के साथ में मिल जाए और डॉग यहाँ से प्रूफ और जो जो बातें हो रही है, क्या बात हो रही है, क्या नहीं हो रही है, वो सब लेके वहाँ चले जाए वापस से। और फिर कह दे कि मैंने तो सॉरी कहा था, उन लोगों ने मुझे माफ़ कर दिया, या तो फिर कह दे कि मैं तो दाना डालने गया था, ये सारा कुछ है ना सितारा साजिद और हमने सबने मिल के ड्रामा किया था, मैं तो दाना डालने गया था, या तो फिर ये हो सकता है, है ना, ये दो में से कोई एक चीज़ हो सकती है। बाकी लग तो मुझे ड्रामा ही रहा है, देखते हैं क्या होता है। वैसे मज़ा बड़ा आ रहा है एक दूसरे को लोग जो नंगा कर रहे हैं ना, डिज़र्व करते हैं, और करो और मज़ा आएगा।
आपकी तरह किसी की बुराई तो नहीं करते, एटलीस्ट हम अपना व्लॉग बना रहे हैं सुकून से, ना किसी की बुराई करते हैं, ना कुछ, आपको तो आते ही नहीं, तो सिवाय लड़ाई झगड़े और जो चीज़ों के चक्कर में बस क्या करेगा। तो ये अभी फिर से जो है ना चाहते कि जो इनकी सितारा होगी होगी इनको जो आपस में लड़ाऊं मैं और इनको जो है ये करूँ। तो ज़ैद साहब आपको भी सलाम है। वैसे जो है ये हेटर सपोर्टर के नाम पे हेटर है, बहुत बड़ा हेटर बन गया। जब बीच में चेंज हुआ था ना उसी दिन से सबको समझ गए, लेकिन बाद में सबकी शर्मिंदे मिलते कि यार आज मैं तो ऐसे किया था, मैं सबूत लेने गया था, तो सबूत सबूत कुछ लेने गया था, बस ये बेचारा पास किया, अभी ना इधर कर रहा है ना उधर कर रहा है, वो बोलते हैं जो बंदा इधर भागता उधर भागता है, तो इस चक्कर में।
लो भाई, Babar ने भी साफ साफ कह दिया कि ये ब्लैकमेल कर रहा है और बड़े ही अच्छे जूते मारे इसको डॉग को कि तुम्हारी तरह हम गाली गलोच नहीं करते हैं, हम झगड़े नहीं लगाते हैं, और ये झगड़े लगा रहा है, आपस में लड़वा रहा है और ये गंदे गंदे वीडियो बनाता है गाली गलोच वाले, और इसको तो कुछ आता नहीं है। वाह भाई वाह, बहुत सही बोला, बहुत अच्छा बोला Dilbar, Babar बहुत सही बोला, क्योंकि ये कुत्ता ना यही डिजर्व करता है।
यही डिज़र्व करता है, दूसरों को गालियाँ देना और दूसरे की माँ बहन के लिए गलत बोलना, बच्चों के लिए गलत बोलना, ये सारा कुछ गंदगी ना ये डॉग के आने की वजह से ही शुरू हुई थी, नहीं तो उससे पहले रिएक्शन सभी दे रहे थे, लेकिन इसके ऐसी गंदगी किसी ने नहीं किया था जो ये गंदे ने आके किया है। और जो ये डिज़र्व करता था ना, जो इसको इनाम मिला है ना उस गंदगी करने का, वो एकदम सही मिला है। सही जलील कर रहे हो तुम लोग इसको। Dilbar ने, Babar ने एक बात बोला ना, ये इधर का रहा है ना उधर का, मतलब वो बोलते हैं ना धोबी का कुत्ता ना घर का रहा ना घाट का, और इसका अंजाम यही होना था, यही था इसका अंजाम। क्योंकि मैं बोलती हूँ ना हमेशा के ऊपर वाला ना दिलों के राज जानता है। तो इसका राज क्या था, इसका सिर्फ और सिर्फ लालच था कि मैं डॉलर कमाने के लिए जितना हो सके उतना गिरूं, और ये गिरा, और गिराया भी किसने, जिनके लिए ये गालियाँ देता था ना, वही लोगों ने इसे सही जलील करके गिराया है। बहुत सही हुआ इसके साथ में। अगर आगे जाके पता भी चलता है ना कि कोई गेम चल रहा था या कुछ भी, तो भी ये जो वीडियोस बने हैं ना डॉग तेरे ऊपर, तुझे तो डूब के मर जाना चाहिए सच्ची में। लाख अगर ये गेम भी होगा ना तो भी जो जो वीडियो अभी तेरे लिए बन रहे हैं ना, उसके लिए तो तुझे सच में डूब के मर जाना चाहिए कि इस तरह से यूज़ हो रहे हैं। Babar ने ये अनाउंसमेंट तो कर दी है कि एक दो दिन में दिए सितारा लोग सब लाइव आएंगे और इस कुत्ते को ठीक से एक्सपोज करेंगे। तो देखते हैं हाँ लाइव आके एक्सपोज करते हैं या कोई नया ड्रामा बताते हैं या क्या करते हैं। खैर गले की हड्डी तो ये सही बना है, और ज़्यादा चढ़ाओ सर पे ताकि तुम्हारे सर पे तांडव करे। और जो जो तुम लोगों के साथ में हो रहा है ना सितारा, वो एकदम सही हो रहा है। मैं कहती हूँ ना, दगा किसी का सगा नहीं है। तुमने अपनी बहन के साथ में दगा किया और ऐसे जलील जलील लोगों को हायर करके लेकर आई थी कुत्ते बना के। अब वो कुत्ते देखो तुम्हारे को ही भौंक रहे हैं और तुम्हें काटना चाहते हैं, जो तुम डिज़र्व करती हो। और डॉग भी बराबर डिज़र्व करता है, जिस तरह से वो जलील हो रहा है ना, वो भी डिज़र्व करता है। खैर देखते हैं आगे लोग लाइव रखते हैं, क्या करते हैं क्या नहीं करते हैं। वैसे मज़ा बड़ा आ रहा है, आपस में ही कुत्ते लड़े जा रहे लड़े जा रहे। लक लानत है तुम लोगों के ऊपर। अच्छा एक जो ये डॉग है ना, इसकी मेन इसका जो था ना, इसको सितारा की आ, मतलब सितारा के ऊपर ना इसकी गंदी नीयत थी, और ये वही चाहता था कि सितारा इसको भी सर्विस दे और ये सितारा की इज्जत से खेले, सितारा की इज्जत लूटे, क्योंकि इसको पता है ना वो तो कॉल गर्ल है, हर किसी के पास में चली जाती है। तो ये सोचा था कि मैं उससे शॉर्ट आउट लूँगा, उसके साथ में होटल में जाके रातें काट के आऊँगा और इस तरह से मैं वसूली करूँगा और इसको इनाम में वो सब मिलेगा जो मैंने अभी बताया। लेकिन इनाम में मिल क्या रहा है वो भी देखिए, और सही मिल रहा है ना। कमेंट में बताना आप लोगों को मज़ा आया ना जो इन लोग आपस में एक दूसरे के कपड़े फाड़ रहे हैं उससे, मुझे तो बड़ी मज़ा आई। तो ये वीडियो मैं यहीं पे एंड करती हूँ। वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आएंगी तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।